आँस तो मुझे गाना गाने काम favorites हम होंगे कामियाब हम हुंगे कामियाब इस मन्त मन में है विष्वास पूरा है विश्वास हम होंगे कामियाब इस मन्त पूरा होगा अपना टार्गेट पूरा होगा अपना टार्गेट मोटा प्रॉफिट कमाएंगे हम इस मंत हम होंगे कामियाद तो भाई आप पूरी कामियाबी मिलेगी प्रभु के आश्रीवाद से प्रभु कृपा से और आपकी शुब कामनाओ से अच्छा प्रॉफिट है स लवा रुपे के आसपास का प्रोफिट अल्रेडी साल भर में बुक हो चुका है मैंने ज्यादा किया मैडम ने कम किया मैडम थोड़ा कंजर्वेटिव टेट करती है तो यह मन्त है इसमें अच्छा और और प्रोफिट निकलाएगा तो बल्ले-बल्ले हो जाएगी वर आपध जी आडी ताडी तिर्शी हो सकती है लेकिन हमने सभल के चलना किते इस मारकेट में तो आपका कैसा चल रहा है पूरा साल क्योंकि यह मन्त वड़ा जाएगा इसलिए थोड़ी cash position टाइट होगी तो आज आपने देखा होगा मैंने cash segment में ज्यादा खृजा नहीं करी पर चलाकी से cash generate किया कैसे करा आज की वीडियो में देर तक आखिर तक देखेगा तो आपको समझने आएगा मुझे ऐसा लगता बजार तेज रफ्तार के लिए रेडी हो रहा है करता चलांग मारने से पहले शेर थोड़ा दो कदम पीछे ले रहा है ऐसा मुझे लगता है मैं नौस्त्र दमस नहीं हूं गलत भी हो सकता हूं आपके कह विचारे कमेंट में जुरूर लिखना डार्लेंग मैं सारे कमेंट पड़ता हूं कि शेर बजार बहुत ही खत्रनात जगह है यहां एक भूली मैं केवल एजुकेशनल वीडियो भी बनाता हूं मैं कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं देता हूं चर्चा किये के स्टॉक उधारन के लिए और खरीदने या बेचने की कोई रिकमेंडेशन नहीं है मेरा यह मानना है कि शेर बजार में निवेश किसी के कहने पर नहीं करन हाई गाइज आपका स्वागत है आपकी अपने शो एमकेशे टॉक्स पर इंवेस्टमेंट एन हिंदी में हाहा कैसे हैं आप देखिए आज शेर बजार में फिर मतलब अजीव सी हल चल रही अगर मैं एक बारी को सभी बजारों की चर्चा करूं और आपको बताओं अभी क् तो आप जानके हिरान होंगे कि आज एशे बजार ओवराल ठीक थे जो आपके जपानी बजार सुबह बहुत गिर गए थे शाम को फ्लैट ही बंद हुआ है जस्ट पॉइंट जीरो फाइव परसंट गिर कर बंद हुआ है ऑस्ट्रेलिया भी फ्लैट बंद हुआ है लेकिन परसंट चड़कर बंद हुआ है शंगही गिरा हुआ था चाइना एफिफ्टी बढ़कर अच्छा बंद हुआ है इसके लावा मज़ेदार तेजी हमें होंग कॉंग में देखने को मिली जो तीन परसंट से ज्यादा तीज था और यही हाल कॉस्पी का था एक परसंट के ले लूँगा खेल पिता से तुम भी लेना भाई ना चोगाओ खुशी मिनाओ आज दिवाली आज जो है अर्दिया दिवाली सी मन रही है सारा का सारा यूरो भरे में और आपको तेजी एक देड़ परसंट तक की भी देखने को मिलेगी कई बजारों में अब अगर मैं चलता ह अमरीका की तरह तो चारों इंडेक्स तेज है और निश्डेक तो सवा परसंट की तेजी के साथ जंडे गार रहा है और यही हाल कैनेड़ा और ब्राजील का हलंकि कैनेड़ा 0.25% चड़ा हुआ है और ब्राजील 0.75% चड़ा हुआ है इसके विपरीत अगर मैं अपने बजारों की बात करूं तो अपने बजार तो भाई साथ आज फ्लैट ही बंद हुए निफ्टी फिप्टी फ्लैट था जस्ट पॉइंट जीरो वन परसंट बढ़कर बंद हुआ और निफ्टी बैंक की बात करूं तो वो तो गिरावट आ रही है यानि मार्केट मूड इंप्रूव हो रहा है अब बड़े दिनों के बाद मार्केट मूड जो है पांच मार्च के बाद पहला दिन था जब 40 के पार गया है तो हो सकता है कल और परसो एक अच्छी मजबूती देखने को मिले आज हलां कि मैं यह थोड़ आशी के नीचे ठीक है पर टैनिये ट्रेजरी इल भी थोड़ी सी बढ़ी है यानि आज चारों अंतराष्ट्री इंडिकेटर्स मतलब ज्यादा तो नहीं पर थोड़ा सा नेगिटिवी है पर हमारे FIs कि जाने काहां मेरा जिगर गया जी अभी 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 था किधर गया जी माल रोज FI खरीद रहे जी अब बड़े दिरुबार ऐसा हो रहे है कि रोज माल करें चार दिन का डेटा चारों दिन का ग्रांट टोटल देखो भारा है तो यह बहुत बड़ा संकेत है क कि कोई बड़ी तेजी छुपी और डी आइस भी देखो कितना ज्यादा खेज रहे हैं मुझे लग रहा है एच्छाए नाई इन्वेस्टर्स की लगी वह वाट वह माल बेज रहे हैं वाकि सब खरीद रहे हैं तेहत्तर पॉइंट तेहत्तर करोड कैश सेग्मेंट में खरीदारी इंडेक्स में 442 और फ्यूचर बहुत जबर्दस खरीदें 2100 क्रेड़ों के आसपास 2610 क्रोड की नेट खरीदारी 258 क्रोड की कैश सेग्मेंट में डी आइस की खरीदारी कैश सेग्मेंट में आज फिर धाई हजार करोड के आसपास की नेट खरीदारी आई जो की एक बहुत बड़ा ही फेवरेबल फैक्टर है अभी पी फाइस की लॉंग अगर हम इंडेक्स में कहें रीजनेबल है स्टॉक्स में कहें रीजनेबल है अभी उपर की काफी गुंजाइश छूटी हुई है आज अगर मैं बात करूँ ए थोड़ा सा चड़ा है तेरा सो के पार आ गया है एच डी एफसी बैंक इंडिया मार्ट बाल कृष्टन इंडस्ट्रीज यह ऐसे चेस थे बहुत तेज भागे इनि टॉप गेनर्स आज की चार शेर थे आज का सबसे बड़ा सर्प्राइज यह शौक के लिजे एच डी एफ सी बैंक ने करा कमाल है आज डी एलफ के वाट लगी थी पांच परसंट से जादा गिरा हुआ था हिंदुस्तान कॉपर नैलको और गौद्रेज प्रपरटी ऐसे शेर थे जिनमें चार परसंट से बड़ी गिरावर देखने को मिली यानि इन शेरों में कहीं ने कहीं हाकार म करें निफ्टी फिफ्टी रहा दोसो पॉइंट्स की मुव्मेंट में घुमता रहा दोसो पॉइंट मेंसे अच्छा होता है कल बंद हुआ था बाइस थीन सो बतीस पर आज बिलकुल फ्लैट हाला कि हरें में ओपनिंग करी थी वाइस तीन सो चौपर फिर पीक शुरू के 35 बस नाकी निकटवाई हरे में बंद हो गया अदर्वाइस तो इसकी बैंड आज बज गी थी बारा शेर निफ्टी-फिफ्टी में चड़े हुए थे 38 गिर हुए थे यानि कहीं न कहीं निफ्टी-फिफ्टी की भी आज अच्छी लंका लगी थी आज का दिन जो बचाया बि अच्छानिपोर्स और जेसरे में देखने को मिलेगें आज की कैंडल बिल्कुल इनडिक्रीश्जिव जर्टी इसकी चरचा करेंगे इनडिसी जर्टी होता है जब बजार-जहां खुलता है वहीं बंद हो तो वहीं खला है बंद और जो उसकी बॉडिवन दी बिल्कुल ल आपिए कुछ नहीं ग्लास तोड़ा बाराना उपर गया। टिक ने पाया। नीचे गया तिक नुद्ट वहीर आ गया। कर दो एक तो जाएँ कहां उपर घाये कोई तो यह बत लाएं तो बहता है तो बजार में इसको कोई नी बत लारा की Joseph लेकिन आप देखेंगे एक बड़ा कंसॉलिडेशन ऐसा लगता है इन कैंडलों के अंदर यह आपकी साथ कैंडले और आज भी बजार लगबग साथ दिन के आठ दिन इसको भी इंक्लूड कर लिजिए आर दिन के लो पर क्लोज हुआ है तो बजार हलाकि कल से थोड़ा उपर कल आर दिन का लो था आज तीन पॉइंट उससे उप पर है हरे में बंद हुए आपको बता है ना स्वारी तीन पॉइंट बढ़कर बंद हुआ आपको बता है तो यह बात है बाकि एक पॉजिटिव बात है कि नीचे का बोलिंजर बैंड उपर जा रहा है जो स्ट्रेंथ द देख लेते हैं PCR में इंप्रूब्मेंट है अब हो सकता है PCR एक जंप लगा लें मंथली PCR अभी वहीं टिका हुआ है अब बात करते हैं ऑप्शन चेन अनलिस की बाहरा इस तीन सो पैंटिस पे बंद हुआ बाइस तीन सो पर देखी कॉल राइटिंग कम है पूट रेटिंग सो पर आप देखेंगे रिवर्स पोजिशन है हाला कि बहुत ज़्यादा पूट कॉल राइटिंग बाइस पांसो पर पूट राइटिंग बड़ी रेंज कल के मुव्मेंट के लिए जो अविलेबल है वो बाइस हैजार से बाइस हैजार पांसो कल निफ्टी बैंक की एक्स पें 21 यह पर सेकिंड यह बाइस यह तो मंतिली तो बजार ठंडा लग रहा है पर वीकली बजार तेज लग रहा है इसकी तो हमने बात कर ली अब निफ्टी बैंक की बात करते हैं निफ्टी बैंक में कल जो बंद देखा था हमने 47 यह 327 पे दिखा था आज हलकी गैप ऑप में 47812 का पीक बनाया था लाइफ टेम हाई से लगबग 800 पॉइंट दूर और उसके बाद यहां पीक बनाया उसने बड़ी असा उसके ध्राम से गिर गया फिर रेंज बाउन निफ्टी फिफ्टी घुमता रहा अल्टीमेटली 47282 पर यहां बॉटम बनाया था चाली से जा रहे में था आज था हड़ी फिफ्टी फिन निफ्टी में अच्छा है तो हड़ी फिन निफ्टी में लोगों को गया अधर वाइस बैंक के सारे शेर मरे पड़े और सबसे ज़्यादर आप देखेंगे बेंकर गिरावट जो देखने को मिली आप फिरान रहेंगे वह था फ पर यह लोर बुलिंजर बैंड को टच किया थोड़ी अन्डिसिजिव चेंड़िए हालकि इसकी बॉडृी निफ्टी फिफ्टी के बढ़िए अभी कोई नेगल संकेत नीं है केंडल पूरी की पूरी अपर हाफ ओफ मेल्ट अपर हाफ ऑफ पुलिंजर बैंडर मिड़ल हा को देखने को मिल सकती है तीन दिन से लगातार बुलिश क्रॉस ओवर में कमजोरी देखने को मिली है आरे से अब काफी रीजनेबल 55 के लेवल पर आगे हैं अब इसकी बंद होगा था यह 47 यह 282 पर 47 पकड़ लीजे 47 पर कॉल राइटिंग कम पूट राइटिंग बहुत द्धंकार है लेकिन 48,000 पर गायब है 48,000 पर बहुत जादा पूट राइटिंग कम है यह उपर की रिसिस्टेंस इस वक्त 48 पर बनती है नीचे की रिसिस्टेंस 46 पांसों बनती है जहां पर कॉल राइटिंग बहुत कम हो गई फूर रैटिंग सफिशेंट ली हाई है तो कल वाले महल की improvement है यह कमजोरी के संकेट दिखा रहा है अब कल देखते हैं हो सकता है कमजोरी के संकेट में एक बड़ी तेजी देखने को मिले आज खतरनाक दिन था चौँटिस दो सो का मैंने profit book किया प्रभू के आशिवाद से प्रभू इकरपा से आप सबकी सुबकामनाओ से दो square of किये एक future बेचा दो aggressive put sell करी एक aggressive call sell करी चार safe put sell करी और एक cash segment में पनाया पैसे थे ही नहीं तो किया किया मैंने इस एकाउंट में तेइस सो से त्रेसेट सो पचास शेर बचे चेसो अठाइस थी तीन सो शेर मैंने एकजार सत्रा और तीन सो शेर मैंने एक अजर बीस के हसाब से बिचे तो इसमें लगबग profit कितना आया कि इसमें बड़ा profit आया मैंडम exact आपको बता रही थी चिंता ना करिए तो मैंडम बताती है आगी की बात कर लेते हैं दो मेरी स्कॉले रही थी आट सो चॉंतिस पांसो असी का इसमें मुनाफा हो सरफ शेसो शेर मैंने बेचे इसके बाद क्या हुआ मेरे दो कॉले मेरी काटा इसका लॉस फिर आदा हो जाएगा दो लाग पांच जार के आसपस एक सो कटर पर स्कॉर आफ की थी एक कॉल अब लॉस तो बुक करना ही था यहां दो चॉंतिस पांसो असी का फायदावा सिर्फ शेसो शेर बेचे और चॉदा सो पच्चीस की कॉल स्कॉर आफ की अपने होंसला बनाया रखता हूं और पोजीशनों को मैनेज करता हूं अगर आप यह सब सीखना चाहें तो मेरे वाट्शेप के स्टूंट बन सकते हैं फोन नूम्बर है सत्तर ग्यारा तीन सो तेश जिरो सतत्तर सेवंटी एलेवन त्री ट्वंटीटीटी जिरो डबल है और डिमेट अकॉन खुलवाना तो मेरी टीम को उसी नंबर पर सत्तर ग्यारा तीन सो देश जिरो सततर पर करिए और यह लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उससे अपना डिमेट अकॉन खुल लिए इसी के साथ साथ बाबाई गॉड ब्लेस्टी हापी इंवेस्टिंग और आप स्टॉक मार्केट की बेताज रच्छा बने